हेलो वाइस देवकान क्लासिज में आप सभी का स्वागत है आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ट्रिमेट्रिक फंशन का लिमिट्स निकाम है तो सबसे पहले कुछ स्टेंडर्ड फार्मूले हैं जो कि हम लोग को याद होनी चाहिए सबसे पहला क्या है लिमिट सैन एक्स बाइ एक्स एक्स टेंडिंग टू जीरो हो तब वन होगा यह इसी फॉर्मेट में होना चाहिए एक्स टेंडिंग टू जीरो ही होना चाहिए तभी ऐसे रिजल्ट्स का लिमिट्स कहांगे वन आएंगे अब मानलो कि लिमिट सैन एफ एक्स हैना सैन के अर्गुमेंट के अंदर क जो function है वही denominator में होनी चाहिए तो और क्या जब x टेंडिंग टू जीरो हो उस समय अपना fx भी टेंडिंग टू जीरो हो दिन इसका result भी क्या होगा 1 होगा इसी तरह 10 fx by fx x टेंडिंग टू जीरो हो तो fx भी क्या हो अपना टेंडिंग टी जीरो हो आए इस result पर हम question करते हैं जैसे अपना question दिया हुआ है कि limit निकालना है 1-cos x वटा x square x टेंडिंग टू जीरो तो जब सबसे पहले जब भी आपको limit का question मिले तो सबसे पहले आपको value putting करना है क्या करना है value putting करना है जब value put कर रहे हैं तो यह cos 0 क्या हो ज indeterminate form जब indeterminate form हो तो फिर हमें methods to solve limits का concept use करना पढ़ेगा तो सबसे पहले यह standard formula पिदेखो standard formula पिलाना पढ़ेगा इस पिलाना पढ़ेगा तो one minus cos x is equal to होता है देखो यह याद रखना होगा आप लोग के one minus cos theta जो होता है two sin square theta by two होता है तो इसी तरह हम यहाँ one minus cos x को two sin square xy two लिख दियो ठीक है अब limit से constant को बार निकाल लिए ठीक है अब देखो यहाँ sign x sign square xy two को हम sign xy two का whole square करता है अब ऐसा क्यों कर रहे हैं चुकि देखो अपना क्या था sign के argument में x है तो denominator में भी क्या होनी चाहिए x होनी चाहिए तो वही मैं x बनाने के वैसा यह standard form में लाने के लिए हमने क्या किया अब देखो यहाँ पर क्या था x square था हाना तो हम मैंने तो क्या क्या पूरे को square के अंदर कर दिया तब अपना standard form में आ जाएगा बट यहाँ पर two था क्या नहीं था तो हमने two बनाया है तो two को मैंने square के अंदर लिया है मतलब four से divide किया है तो आपको four से मतलब one by two square से multiply भी करना पड़ेगा नहीं तो दिक्कत हो जाएगा value change हो जाएगा ना ठीक है तो अब देखो standard formula पे आ गया कि अपना limit होना चाहिए sin x का sin fx का और नीचे भी क्या होना चाहिए fx होना चाहिए और जदी x tending to zero हो और fx भी उसमें tending to zero हो देन उसका result क्या आएगा one आएगा ना जब x यहाँ पे zero आएगा तो x by two तो zero हो जाएगा इसलिए क्या हो जाएगा यह one हो जाएगा two यह हो गया one into और यह वाली one by four तो इसका answer क्या आगया one by two इसे हम लोग एल हॉस्पिटल रूल से भी बना सकते हैं बट पहले हम लोग पढ़ते हैं कि एल हॉस्पिटल रूल होता क्या है इसे मैं क्या क्या है standard form पे सबसे पहले लाया चलो एल हॉस्पिटल रूल क्या कहता है कि जदी कोई function होना चाहिए fx बटा gx और उस variable मतलब extending to a पे function में रखने पे उसका format या तो 0 by 0 या तो infinity by infinity आया तो हम क्या करेंगे पे एल हॉस्पिटल रूल अपलाई करेंगे जदी उसका limit L हो तब हमान लिए इस function का limit L आ रहा है और extending to a पूट करने पे या तो 0 by 0 आ रहा है या तो infinity by infinity आ रहा है जब तक कि हमें indeterminate form ना आए जिस point जितने बाद differentiate करने के बाद indeterminate form आज हट जाए तो उसी point पे वो उसका क्या हो जाएगा limit हो जाएगा यह मैं problem में बताऊंगा तब आपको अच्छे से समझाएगा इस पर related question मैं मैं next videos में बताऊंगा thank you